Maa Ki Baatein, सरयूबाला देवी से वार्तालाप। एक दिन मैं रात के समय गई थी। माँ लेटी हुई थी। काली बहू पास बैठी थी। मैं प्रणाम करूँगी इसलिए माँ उठकर बैठी। प्रणाम करते ही कुशल आदि पूछने के बाद पुनः लेटते हुए उन्होंने पांवों पर हाथ फेर देने को कहा। फिर बातचीत के दौरान वे कहने लगी, सुनो बेटी, विधाता ने जब सर्वप्रथम मनुष्य की सृष्टि की तो एक तरह से उन्हें सत्वगुणी ही बनाया। इसके फलस्वरूप उन लोगों ने ज्ञान के साथ ही जन्म लिया था और उन्हें संसार की अनित्यता समझते देर न लगी। अतः वे सभी तत्काल भगवान का नाम लेकर तपस्या करने निकल पड़े और उनके मुक्ति पद में लीन हो गए। विधाता ने देखा कि काम हुआ नहीं, इन लोगों के द्वारा संसार की लीला आदि कुछ चल नहीं सकी। तब उन्होंने सत्व के साथ थोड़ी अधिक मात्रा में रज और तम मिलाकर मनुष्य की रचना की। इसके बाद उनकी लीला का खेल भली भांति चलने लगा। इतना कहने के बाद उन्होंने सृष्टि विषयक एक सुंदर दोहा सुनाया। तदुपरांत वे बोली, उन दिनों बेटी नाटक कथा आदि हुआ करती थी। हम लोगों ने कितना सब सुना है, आजकल वैसा सुनने में नहीं आता। इसी बीच काली बहू उठकर दूसरे कमरे में चली गई थी और वहां नलिनी दीदी तथा माकू के पास कोई पुस्तक चिल्ला चिल्ला कर पढ़ रही थी। सुनकर माँ ने कहा, देखती हो बेटी, कितना चिल्लाकर पढ़ रही है, नीचे कितने सब लोग हैं, इसका कोई होश ही नहीं। राधा रानी ने माँ के पास आकर कहा, लक्ष्मी आदि नवद्वीप जाएँगी, परंतु तुमने मुझे उन लोगों के साथ जाने नहीं दिया। इतना कहने के बाद वे रूठ कर चली गई। माँ बोली, उसे भला कैसे जाने दूँगी बेटी, लक्ष्मी भक्त है, भक्तों के साथ मिलकर कितना नाचेगी गाएगी। हो सकता है कि जाति आदि का विचार किए बिना उन लोगों के साथ खा भी ले, परंतु यह तो वह सब अच्छा नहीं समझेगी। गांव लौटकर लक्ष्मी की निंदा करेगी। तुमने लक्ष्मी को देखा है? मैंने कहा, नहीं माँ। माँ, दक्षिणेश्वर में ही है, उससे मिलना। दक्षिणेश्वर गई हो ना? मैं, हाँ माँ, अनेकों बार गई हूँ, परंतु वे वही है यह मैं नहीं जानती। माँ, दक्षिणेश्वर में मैं जिस नौबत खाने में रहती थी उसे देखा है? मैं, बाहर से देखा है। माँ, भीतर जाकर देखना, उसी कोठरी के भीतर सारी गृहस्थी थी। मैं जब पहली बार कलकत्ते आई, उसके पहले कभी पानी का नल आदि नहीं देखा था।
एक दिन मैं नल घर में गई थी, देखा कि नल से सांप के समान सो सो की आवाज़ निकल रही है। मैं तो बेटी भय से दौड़ते हुए महिलाओं के पास जाकर बोली, अजी नल के भीतर एक सांप आया है, देखना हो तो आओ, सो सो कर रहा है। वे लोग हंसते हुए बोली, अजी वहां सांप नहीं है, डरना मत, जल निकलने के पहले ऐसी ही आवाज़ आती है। मैं तो हंसते हंसते लोटपोट हो गई। यह कहकर माँ खूब हंसने लगी। वहाँ क्या ही सरल मधुर हास्य था। मैं भी अपनी हंसी न रोक सकी। सोचा, हमारी माँ ऐसी ही सरल जो है। माँ, बेलूड़ में ठाकुर का उत्सव देखा है? मैं, नहीं माँ, कभी बेलूड़ मठ नहीं गई। सुना है कि वहाँ महिलाओं का जाकर भीड़ लगाना साधु भक्तगण पसंद नहीं करते, इसी भय से और भी नहीं गई। माँ, एक बार जाना ना, ठाकुर का उत्सव देखने जाना। एक अन्य दिन श्री माँ ने रास्ते के किनारे बरामदे में आकर मुझे आसन बिछाकर हरि नाम की थैली लाने को कहा। वह ला देने पर वे बैठकर जप करने लगी। प्रायः संध्या हो चली थी। उसी समय सामने के मैदान में, जहाँ कूली मजदूर आदि बहुत से लोग अपने बाल बच्चों के साथ निवास करते थे, वहाँ एक पुरुष ने संभवतः अपनी स्त्री को बुरी तरह से पीटना शुरू कर दिया। थप्पड़, घूसे और बाद में उसने एक ऐसा लात मारा कि वह स्त्री अपनी गोद के बच्चे के साथ लुढ़कते हुए आंगन में जा गिरी। आहा, उसके बाद भी जाकर उसने कई लातें जमाई। माँ का जप करना बंद हो गया। यह क्या उनसे सहन हो सकता था? वे इतनी अधिक लज्जाशील थी कि उनके गले का स्वर तक कोई नीचे से सुन नहीं पाता था। तो भी रेलिंग पकड़कर खड़ी हो गई और तीव्र भर्त्सना के स्वर में बोली, अरे दुष्ट, बहू को बिल्कुल मार ही डालेगा क्या? बेचारी पहले ही तो अधमरी हो गई है। वह व्यक्ति इतना क्रोधोन्मत्त हो रहा था, परंतु एक बार उनकी ओर दृष्टि पड़ते ही सिर पर धूल पड़े हुए सर्प के समान सिर नीचा करके उसने बहू को तत्काल छोड़ दिया। माँ की सहानुभूति पाकर उस महिला की रुलाई थम ही नहीं रही थी। सुना, उसका अपराध बस इतना ही था कि उसने यथा समय भात बनाकर नहीं रखा था। थोड़ी देर बाद उस आदमी का क्रोध शांत हुआ और उनके बीच मान मनोवल शुरू हो जाने पर हम लोग भी कमरे के भीतर चली आईं। थोड़ी देर बाद रास्ते पर एक भिक्षुक की आवाज़ सुनाई दी, राधा गोविंद, ओ माँ नंदरानी, अंधे पर दया करो माँ, आदि। इसे सुनकर माँ ने कहा, यह भिखारी प्रायः ही रात में इधर से होकर जाता है। पहले वह अंधे पर दया करो माँ आदि कहकर ही गुहार लगाया करता था। गुलाब माँ ने एक दिन उसे ठीक ही कहा था, अरे इसके साथ ही एक बार राधा कृष्ण का नाम भी लिया कर। गृहस्थ के कान में भी भगवान का नाम जाएगा और तेरा भी नाम लेना हो जाएगा। सो तो नहीं, केवल अंधा अंधा ही कहता रहता है। तभी से वह यहाँ आते ही अब राधा गोविंद कहकर खड़ा हो जाता है। गुलाब माँ ने उसे एक कपड़ा दिया है, पैसे भी मिलते हैं। एक दिन संध्या के समय गई थी। सुना माँ कह रही थी, नए भक्तों के द्वारा ठाकुर सेवा का कार्य कराना चाहिए, क्योंकि उनका नवानुराग है, सेवा अच्छी होती है। पुराने लोग सेवा करते करते थक गए हैं। सेवा क्या सहज बात है बेटी, कहीं सेवा अपराध ना हो, इस ओर ध्यान रहना चाहिए। परंतु बात क्या है जानती हो? मनुष्य को अज्ञानी समझकर वे क्षमा करते हैं। एक सेविका के समीप आने पर वे उसकी ओर उन्मुख होकर बोली, चंदन में मिट्टी आदि न रहे, फूल बिल्व पत्र कीड़े का कांटा न रहे। पूजा अथवा पूजा का कार्य करते समय अपने किसी अंग, केश या कपड़े से हाथ न लगे। पूरे यत्न के साथ यह सब करना चाहिए और भोग राग इत्यादि ठीक समय पर दिया जाए।